ये देखिए, ऋतिक यहाँ पे पढ़ाई करने बैठा है और मैं आई हूँ किचन में खाना बनाने। मैं अकेले नहीं हूँ, मम्मी भी मेरे साथ है। तो आज मैं एक रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, वो है टमाटर सार, Tomato Saar, जो कि मेरा ऑल टाइम फेवरेट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गैस पर मैंने तवा रख दिया है। अब इसमें डालते हैं एक बड़ा चम्मच ऑयल। जैसे ही तेल गर्म हो जाता है, इसमें डालते हैं चार ग्रीन चिली, चार सूखी लाल मिर्च, एक छोटी चम्मच जीरा, आठ से दस लहसुन और अब इसे एक से दो मिनट के लिए भून लेते हैं। फ्लेम यहाँ पे मीडियम रखिए। अब इसे साइड में रखते हैं। अब डालते हैं टमाटर। ये टमाटर मैंने मापसा से लेके आई थी। ये टमाटर छोटे और राउंड रहते हैं और ये बहुत ही खट्टे रहते हैं। तो मैंने यहाँ पे पांच टमाटर ली है। तो Tomato Saar में ना हमें खट्टे टमाटर ही चाहिए, तो हमें वो खट्टे टमाटर का इस्तेमाल करना होता है। तो अब इसे ना सॉफ्ट होने तक फ्राई करते हैं। तो ये देखिए टमाटर यहाँ पे अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक कप ग्रेटेड कोकोनट। अब इसमें डालते हैं आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी भुना हुआ मेथी, मेथी को मैंने अच्छे से भून लिया है, एक चौथाई टीस्पून भुना हुआ राई। ओके, अब मिक्सी जार में फ्राई की हुई ग्रीन चिल्ली और सूखी लाल मिर्च डाल देते हैं और साथ ही में इसमें डाल देते हैं ग्रेटेड किया हुआ कोकोनट। थोड़ा सा पानी ऐड करते हैं और इसका एक फाइन पेस्ट बनाते हैं। ये देखिए पेस्ट तैयार है। इसी में डालते हैं फ्राई किए हुए टमाटर और इसका एक फाइन पेस्ट बनाते हैं। अब मसाले को एक बर्तन में ट्रांसफ़र करते हैं। ग्रेवी आपको पतला चाहिए या गाढ़ा, उस हिसाब से आप पानी ऐड करें। तो Tomato Saar ना पतला ही अच्छा लगता है, तो उस उस हिसाब से आप पानी ऐड करें। तो अब इसमें डालते हैं नमक स्वादानुसार। इसे अच्छे से मिक्स करें। अब इसे ना मैंने गैस के ऊपर रख दिया है। अच्छे से इसे मिक्स करें और अब इसे ना एक हल्का सा उबाल लाते हैं। ये देखिए ग्रेवी को अच्छे से उबाल आ चुका है। अब डालते हैं बारीक चॉप किया हुआ धनिया। इसे अच्छे से मिक्स करें। तो यहाँ पे Tomato Saar बनके तैयार है। फाइनल इसको अभी तड़का देते हैं।
तो तड़के के लिए इसमें डालते हैं एक बड़ा चम्मच ऑयल। जैसे ही तेल गर्म हो जाता है, इसमें डालते हैं एक छोटी चम्मच राई और थोड़े से करी पत्ता। बस, ये अब रेडी है। अब इसमें करी में डाल देते हैं। तो यहाँ पे Tomato Saar बनके तैयार है। Tomato Saar के साथ आज मैं बनाऊंगी किंगफिश फ्राई। आज मैं आप लोगों को एक अलग तरीके से fish fry बनाना बताती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ली है दो बड़े चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर यानी ब्लैक पेपर, नमक स्वादानुसार, तीन बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर और एक अंडा। तो अब इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें। थोड़ा अलग टाइप का fish fry है ये, पर खाने में ना ये बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करें, आप लोगों को ये ज़रूर पसंद आएगा। इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, इसे ऐसे ही मिक्स करना है। तो मसाला यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो चुका है और मसाला यहाँ पे रेडी है। तो यहाँ पे मैंने किंगफिश ली है, आप अपने मनपसंद का कोई भी फ़िश ले सकते हैं। तो मसाले को फ़िश के ऊपर अच्छे से लगा दे। तो ये अब रेडी है। अब इसे फ्राई करते हैं। इसे बिना सूजी यानी रवा डाले इसे हमें फ्राई करना है। अगर आप चाहें तो इसमें रवा भी लगा सकते हैं। ये बिना रवा लगाए ये बहुत ही टेस्टी लगती है। दोनों साइड इसे अच्छे से गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई करना है। ये फ़िश ना बहुत ही क्रिस्पी बनती है। तो ये अब रेडी है। थोड़े मैंने किंगफिश और यहाँ पे तारले fish fry की है, इसको मैंने रवा लगा के फ्राई किया है। तो चलते हैं अब खाना खाते हैं, उसके बाद मैं आप लोगों से मिलती हूँ।
Hello everyone welcome to my channel. सुबह मैंने व्लॉग स्टार्ट किया था और अब जाके आप लोगों से मैं मिल रही हूँ। अब बजे रात के दस और खाना हो चुका है। तो आज फाइनली हम Christmas tree को डेकोरेट कर रहे हैं। तो मैं सिर्फ आज Christmas tree decorate करूँगी और बाहर जो लाइटिंग स्टार जो है उसके ऋतु के पापा लगाएंगे। तो देखते हैं जब उन्हें टाइम मिलेगा वो लगा देंगे। तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरे पास क्या क्या डेकोरेशन के आइटम है। तो ये देखिए Christmas tree को सजाने के लिए सारे सामान जो है मैंने निकाल के रख दी है। इन्हें देखते हैं ना बहुत ही अच्छा लगता है। ये देखिए ये जो ये जो बॉल है ना इसे मैंने लास्ट ईयर ले लिया था। ये देखिए बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो चलिए अब Christmas tree को डेकोरेट करते हैं। तो यहाँ पे मैं Christmas tree रखूँगी। तो पहले इसके ऊपर ना एक मेरे पास एक ग्रीन कलर मैट है वो डाल देते हैं। चल ऋत्विक हाट गाल। तो ये काम ना ऋत्विक करेगा। सारखे घाल हाँ सारखे घाल। वॉलाक टच कर हाँ साइड हाड। ये देखिए इस तरह से। तो इसके ऊपर Christmas tree और साइड में मैं रखूँगी क्रिब। ओके तो चलिए अभी Christmas tree को डेकोरेट करते हैं।
लाइट्स निकाल दिया है तो ये ना इसमें से ना थोड़े थोड़े नहीं चल रहे हैं तो मैंने इसे निकाल दिया है, देखते हैं और है तो मैं बाद में डाल दूँगी। तो यहाँ पे ऐसे मेरे पास छः बेल्स हैं। हाँ ऐसे वाले मेरे पास छः बेल्स हैं। इसको ना मैं इस तरह से ऊपर जो कॉर्नर है ना, वहाँ पे डाल दूँगी। ऐसे में एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच कॉर्नर है तो इसको मैं कॉर्नर में डाल दूँगी। ये बहुत ही अच्छा लगता है। आज फाइनली Christmas tree decorate मैंने कर दिया है और यहाँ पे मैंने छोटे मोटे डेकोरेशन कर दिए हैं और बाहर डोर को भी लगाना है, वो मैं कल लगाऊंगी। अब बज चुके हैं बारह। तो आज इस व्लॉग को मैं यही एंड करती हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।